Hello everyone, I am Tathagata Panja. I welcome all of you to my channel. तो आज हम लोग यार इस video में डिस्कस कर रहे होंगे एक बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट टॉपिक, जो कि आप अपने प्रिपरेशन जर्नी में क्या-क्या मिस्टेक कर सकते हैं और इस मिस्टेक्स के बारे में मैं आपको एक चेक दे दूंगा और इस मिस्टेक्स को आपको अवॉइड करना पड़ेगा। और इस मिस्टेक्स को अगर आप अवॉइड कर लेंगे तो अगर आप एक फ्रेशर स्टूडेंट हैं तो अपना आपको अगले साल ड्रॉप करने की कोई नौबत नहीं आएगी, आप इसी बार इसको क्रैक कर लेंगे। और अगर आप यार एक dropper ऑलरेडी है तो आपको एक और यार रिपीट करने से ये बचा सकता है। और ये बेसिकली मैं आपको मेरे खुद का पॉइंट ऑफ व्यू बताऊंगा कि ये ये चीज़ आप लोग गलतियां कर सकते हैं और उस गलतियों के बारे में मैं आपको अच्छे से बता रहा हूँ इस video पे, और उस गलतियों से आपको बच के रह-, रहना पड़ेगा। तो चलिए यार, अ, इस video को हम लोग शुरू करते हैं। तो पहले हम लोग बात करेंगे freshers के लिए, जो कि अभी इसी साल अपना बोर्ड एग्ज़ाम ट्वेल्थ का देंगे और उसी के साथ अपना NEET भी देंगे। और, अ, मैं ऐसा मान के चल रहा हूँ कि आप लोग जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं और आप लोग, अ, अपना इलेवेंथ से ही किसी कोचिंग इंस्टीट्यूट या फिर किसी ऑनलाइन इंस्टीट्यूट में अपना प्रिपरेशन ऑलरेडी चालू कर चुके होंगे। तो आप लोग अभी क्या-क्या गलती कर सकते हैं उनके बारे में मैं आपको एक बता रहा हूँ, ओवरव्यू दे रहा हूँ और उसको आप कैसे फिक्स करते, कर सकते हैं उसके एक सॉल्यूशन के, सॉल्यूशन के तरफ भी हम लोग जाएंगे। तो पहला यहाँ पे मैंने एक स्लाइड के थ्रू आपको, अ, दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ यहाँ पे। तो आप लोग अगर फ्रेशर हैं तो आप लोगों को क्या करना चाहिए कि make a daily schedule and try to follow this routine. तो आप लोग क्या है, अभी अभी NEET 2021 का जो एग्ज़ाम था वो एग्ज़ाम फिनिश हो चुका है, तो आप लोग अभी सोच रहे होंगे कि अभी NEET 2022 कब होगा, कोई डेट फिक्स नहीं है, वो अगस्त में भी हो सकता है, मई में भी हो सकता है, कभी भी हो सकता है, कोई फिक्स नहीं है। ऐसा ये सब स्पेकुलेशन के बारे में आप लोग YouTube में वीडियो सर्च कर रहे होंगे या फिर, अ, आप लोग किसी वेबसाइट या फिर कहीं पे भी आप लोग टाइम वेस्ट कर रहे होंगे ये इसके बारे में कि NEET 2021 का कट ऑफ कितना जा रहा होगा। तो उसी हिसाब से आप लोग अपना तैयारी को, अ, लेवल, तैयारी का लेवल को मेंटेन करने की कोशिश करेंगे। लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूंगा ऐसा बिल्कुल भी मत कीजिए। कट ऑफ तो हर बार की तरह इस बार भी एक कुछ एक आएगा जो कि आप लोगों को पता चल जाएगा। अभी आप लोगों को इतना कोई उसको लेके टाइम वेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है। अभी आप लोग अपना जो तैयारी कर रहे हैं उसी तैयारी पे ध्यान दीजिए, क्योंकि कट ऑफ देखिए, कट ऑफ तो हर साल डिफरेंट हो सकता है। आप लोग देखेंगे कि 2020 में काफ़ी आसान क्वेश्चन आया था तो कट ऑफ काफ़ी हाई चला गया, और उससे ट्वेंटी ट्वेंटी, 2021 में जो है पेपर तो हल्का सा टफ था, तो, अ, सब लोगों को ऐसा ही लग रहा है कि कट ऑफ थोड़ा डिक्रीज़ होगा। और कुछ भी हो सकता है, अगर पेपर टफ था लेकिन स्टूडेंट ने, बहुत सारे स्टूडेंट, बहुत सारे अमाउंट ऑफ स्टूडेंट ने अच्छा परफॉर्म कर दिया, तो ऐसा भी हो सकता है कि कट ऑफ, अ, कोई नीचे ना आए, कट ऑफ जैसा था वैसा रहे या बढ़ जाए, तो कुछ भी हो सकता है। तो इसके ऊपर आपको बिल्कुल भी ध्यान देने ध्यान नहीं देने हैं। और आप लोगों को ऐसा नहीं करना है कि आप लोग प्रिपरेशन अभी स्टार्ट कर रहे हैं और आप लोग अभी भी अभी सोच रहे हैं कि यार अगर 600 कट ऑफ होगा तो हमें इतना लेवल की प्रिपेयर करना है, या अगर तीन सौ तीन सौ कट ऑफ है तो इतना लेवल का प्रिपेयर करना है। ऐसा बिल्कुल मत सोच के तैयारी कीजिए। आप लोग बस एक डेली schedule बना लीजिए और उस schedule का जो routine है उस routine को मेंटेन करने की कोशिश कीजिए। ये आपको पहला चीज़ जो है करना है और अपना टाइम वेस्ट जो है बिल्कुल भी इन सब चीज़ों में नहीं करना है। Make a weekly target of all three subject and try to achieve that goal. तो पहली बात तो है ये आप जो डिस्ट्रैक्शन अभी हो रहा है आप लोगों को हो रहा होगा, तो इससे आप अवॉइड करने के लिए क्या कर सकते हैं कि एक routine बना लीजिए। उस routine में आप एक एक वीकली गोल रख लीजिए। वीकली आप सोच लीजिए ये सात दिन है मेरे पास, एक दिन आप लोग सोचेंगे कि संडे है तो उस दिन थोड़ा हम लोग रिलैक्स करेंगे, तो उस दिन का routine आप थोड़ा कम रखिए, आप वीकली गोल ले लीजिए। आप ऐसा नहीं कीजिए कि डेली गोल ले लिया वो फिलअप नहीं हुआ तो डिप्रेस हो गए, डिमोटिवेट हो गए, ये सब नहीं करना। आप एक वीकली गोल या फिर अगर आप चाहे तो एक टू वीकली गोल या फिर मंथली गोल भी आप ले सकते हैं, लेकिन उसको आपको अपने अकॉर्डिंग प्रिपेयर करना है। ऐसा नहीं करना कि अच्छा इस टॉपर ने ऐसा किया था तो उनकी तरफ देख के मैं ऐसा एक schedule बना लेता हूँ, ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना। आप अपने खुद के जो प्रिपरेशन लेवल है उसके ऊपर बेस करके तीन जो सब्जेक्ट है आपका physics, chemistry या फिर biology, इन तीनों को लेके एक वीकली गोल बना लीजिए और उस गोल को अचीव करने की कोशिश कीजिए। और पहली बात तो पहले आपको अचीवेबल गोल ही बनाने हैं, शॉर्ट गोल लगा शॉर्ट गोल मेक करने हैं और उसको अचीव करते हुए आगे चलना है। ठीक है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, ये आपको याद रखना है। इसके बाद put majority of time in self study and question practice and concept clearance. तो आपको क्या करना है कि अपना जो सेल्फ स्टडी का एक टाइमिंग है वो किसी का भी आ, कि, कैसे भी हो सकता है, आपका डिफरेंट हो सकता है किसी एक दूसरे आपके दोस्त से। हो सकता है कि आप आठ घंटे पढ़ते हैं लेकिन आठ घंटा एकदम फुल्ली प्रोडक्टिव पढ़ते हैं, और आपका दोस्त सोचिए बारह तेरह घंटा पढ़ता है लेकिन उसमें से उन, उसका भी आठ या नौ घंटा ही ऐसा उसका मैक्सिमम प्रोडक्टिव प्रोडक्टिव रहता है, बाकी समय वो थोड़ा इधर उधर हो जाता है, ध्यान भटकता रहता है, ऐसा कुछ होता रहता है। तो आप लोगों को ये जो टाइम मिल रहा है इस मेजॉरिटी ऑफ टाइम में टाइम को आपको क्वेश्चन प्रैक्टिस, सेल्फ स्टडी और कॉन्सेप्ट क्लियरेंस में ध्यान देने हैं, क्योंकि आप freshers हैं तो आपको कॉन्सेप्ट क्लियरेंस में ज़्यादा ध्यान देने हैं और क्वेश्चन प्रैक्टिस भी उसके साथ साथ करने हैं, क्योंकि क्वेश्चन प्रैक्टिस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बहुत सारे जो फ्रेशर स्टूडेंट हैं वो लोग सोचते हैं कि चलो यार क्वेश्चन प्रैक्टिस बाद में कर लेंगे, पहले सिलेबस ख़त्म कर लेते हैं। वो लोग एक जो है आर्ट ऑफ परफेक्शन की तरह जाते हैं, लेकिन आप कभी भी इस परफेक्शन की तरफ मत जाइए। आप जितना हुआ है उतने में क्वेश्चन प्रैक्टिस कीजिए, क्योंकि अगर आप परफेक्ट होने की कोशिश करेंगे तो ऐसा भी हो सकता है कि आप कभी परफेक्ट हो ही ना पाए।
क्योंकि आपका NEET में 96 से 97 चैप्टर है और अराउंड अगर आप टॉपिक देखेंगे तो डेढ़ हज़ार से दो हज़ार के आसपास टॉपिक है। तो इन एक एक टॉपिक को अगर आप सिलेक्ट करके परफेक्शन अचीव करते हुए चलेंगे तो आपको तो दो साल क्या और भी दो तीन साल लग सकते हैं। तो ऐसा बिल्कुल मत करना, कॉन्सेप्ट क्लियरेंस पे ध्यान देना और उसके साथ साथ क्वेश्चन प्रैक्टिस करना। तो यही बेसिकली जो आपका मेन टिप्स है एक freshers के लिए। तो ये अगर आप फॉलो करेंगे तो आप अपना टाइम वेस्ट से बच पाएंगे और अपना जो मैक्सिमम पोटेंशियल है वो अचीव कर पाएंगे। और मैंने जो गलती कुछ पॉइंट आउट किया था वो गलती बिल्कुल भी मत करना, और अगर वो गलती आप ना करें तो आई थिंक आप जो एक अपना ड्रॉप कर, करना सकता है, करना हो सकता था वो आप बचा पाएंगे और अपना लाइफ का भी एक साल बचा पाएंगे। और ये बात हमेशा याद रखना कि time once gone is gone forever, you cannot get back that time again. इसके बाद हम लोग आएंगे Droppers के लिए। तो आप लोग dropper हो तो यार आप लोग ने ऑलरेडी एक साल वेस्ट कर दिया अपना, क्योंकि इससे पहले आपका मतलब है आपका थोड़ा सा कॉन्सेप्ट तो क्लियर होगा, जो फ्रेशर है उससे उससे ज़्यादा ही आपका कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। लेकिन इस साल का अगर आपने एग्ज़ाम दिया तो आपको अब तक तो एक अप्रॉक्स जो आपका मार्क्स हो सकता है किसी जो कोचिंग इंस्टीट्यूट का आंसर की से आपको आ, मतलब आपको वो पता चल चुका होगा। तो आप लोगों को लग रहा होगा कि नहीं अभी तो आ, हम सेफ जोन में नहीं है, बिल्कुल सेफ जोन से काफ़ी दूर है। अगर आप सेफ जोन से थोड़ा सा दूर है तो आपको काउंसलिंग तक का वेट करना चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं है अगर, तो आपको बिल्कुल अगले साल के लिए प्रिपरेशन चालू करना है। और कैसे चालू करना है, don't take rest now if you are dropper, start as soon as possible. क्योंकि मैं जब ड्रॉप किया था तो मैंने, मुझे याद है कि तेरह तारीख को मेरा एग्ज़ाम था, मुझे चौदह तारीख को पता चल गया कि आ, मेरा इस साल तो नहीं हो रहा है, काफ़ी कम नंबर है कट ऑफ से। तो मैं एकदम वो उस एक सप्ते एक हफ्ते में मैंने कुछ कुछ चीज़ें सिलेक्ट किया कि ये ये चीज़ें मेरा वीक है, और मैंने बीस तारीख से एकदम एक हफ्ते के बाद से ही मैंने अपना प्रिपरेशन चालू किया था। और वो जो routine मैंने किया उसी routine को उसी routine को मैं NEET entrance examination से एक हफ़्ता पहले तक पालन किया। और आखिरी एक हफ्ते में जैसा होता है कुछ थोड़ा रिलैक्स में रहा, क्योंकि आखिरी एक हफ्ते में अगर ज़्यादा प्रेशर लेंगे तो काफ़ी मुश्किल हो सकता है ओरिजिनल एग्ज़ाम में। तो आपको आपके लिए तो यही एक प्रो ट्रिप होगा अगर आप dropper है कि अभी आप लोग क्या कितना कट ऑफ होगा, कितना कट ऑफ डिक्रीज़ होगा, या फिर क्या होगा कैसा नहीं होगा, कितना सीट इंक्रीज़ हुआ, कितना परसेंटेज रिजर्वेशन है, ये सब आप देखने में टाइम वेस्ट कर रहे होंगे, तो जो कि आप बिल्कुल ही अफोर्ड नहीं कर सकते। और ये आप देखिएगा क्योंकि क्योंकि बहुत सारे ऐसे dropper हैं जो ऐसे टाइम वेस्ट कर रहे होंगे, और इसी समय पे अगर आप थोड़ा ज़्यादा उनसे एफर्ट दे के आप पढ़ लेंगे, कुछ अपना कॉन्सेप्ट जो वीक थे वो क्लियर कर लेंगे, अपना वीक पॉइंट को नोट डाउन कर लेंगे, तो आप उनसे कुछ स्टेप अहेड हो जाएंगे। और आपको इसीलिए उनसे थोड़ा ज़्यादा एज मिल जाएगा, एक्स्ट्रा एज मिल जाएगा, और इस एक्स्ट्रा एज को आप ज़रूर लेने की कोशिश कीजिए। तो ये आपके लिए एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट एक टिप्स होगा जो कि आपका काफ़ी टाइम वेस्ट बचा सकता है। और आपका, आप अगर इस समय को ज़्यादा वेस्ट कर रहे होंगे, क्योंकि इसके बाद तो आपको, आपका दुर्गा पूजा आ जाएगा, आपका जो दिवाली आ जाएगा, बहुत सारा ऐसा फेस्टिव, फेस्टिव टाइम आ जाएगा, तब भी आप लोग ज़्यादा पढ़ाई पे ध्यान नहीं लगा पाएंगे। तो आप सोचिए कितना ज़्यादा आपका टाइम वेस्ट हो जाएगा। और इतना ज़्यादा टाइम वेस्ट के बाद जब आप शुरू कर रहे होंगे तब आपका दिसंबर से जनवरी के आसपास आ जाएगा। और सोचिए अगर आप मई के महीने में कहीं एग्ज़ाम हो जाए, जो कि I think possible तो नहीं है, लेकिन हो भी सकते हैं अगर कोरोना का एकदम, कोरोना का जो ये स्प्रेड है ये घट जाए तो आपका मई या फिर अगस्त में तो एग्ज़ाम हो ही हो ही सकता है, अगर किसी ये थर्ड वेव फोर्थ वेव ये जितना भी वेव है ये अगर ना आ जाए तो आप लोग काफ़ी टाइम वेस्ट कर रहे होंगे इस इस पॉइंट ऑफ टाइम पे। इसको आप बंद कीजिए और तुरंत अभी, अभी तक अगर आपने प्रिपरेशन चालू नहीं किया तो तुरंत आप चालू कर दीजिए। और जो सेकेंड पॉइंट है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि make your own note, don't go for PDF notes you used previously. अगर मुझे ऐसा लगता है कि अगर आपने previously hand written notes prepare किया है जो कि आपने पढ़े हैं एग्ज़ाम से पहले, तो आपको क्या करना है कि वो जो हैंड रिटन नोट्स है उसमें कुछ सप्लीमेंट करना है। मतलब आप इस बार जब पढ़ेंगे तो उस नोट्स में आपको नोट्स को थोड़ा ज़्यादा इम्प्रोवाइज़ करना है और नोट्स में ज़्यादा कुछ पॉइंट्स आपको इंक्लूड करने हैं। कैसे इंक्लूड कर सकते हैं? आप कोई पेज लेके उस पेज को वहाँ पर स्टिक कर सकते हैं, ऐसे ऐसे करके आप अपने नोट्स को मॉडिफाई कर सकते हैं, जो कि मैंने खुद ने भी किया था। और आपने अगर कोई पीडीएफ नोट्स यूज़ किया था तो उस पीडीएफ नोट्स को आप चाहे तो फ़ोन से डिलीट कर दीजिए, क्योंकि आपको पीडीएफ नोट्स से बिल्कुल नहीं पढ़ना। इस बार आप खुद से नोट बनाइए। और अगर हाँ आपको ऐसा लगता है कि आपको नोट्स बनाने में काफ़ी ज़्यादा टाइम वेस्ट होगा तो आप क्या क्या कर सकते हैं, उस पीडीएफ नोट्स को रख सकते हैं। लेकिन क्योंकि आप dropper है, मुझे ऐसा लगता है कि ज़्यादातर dropper ने खुद का नोट बना ही लिया होगा। तो अगर आपने खुद का नोट्स ऑलरेडी बनाया है तो आप उस नोट्स को दोबारा जब रिवाइज़ कर रहे होंगे, आप किताब को पास में रखिए, या फिर अगर आप किसी लेक्चर या फिर किसी आपका कोचिंग इंस्टीट्यूट में पढ़ रहे हैं तो वहाँ का जो नोट्स है उसके साथ इसको सप्लीमेंट कीजिए, अपने नोट को एनहेंस कीजिए, ताकि आपका नोट्स पिछले वा, पिछले वाले साल से इस बार थोड़ा बेटर हो जाए, थोड़ा better version of its own हो जाए। ऐसा आपको ज़रूर कोशिश करना है। इसके बाद जो चीज़ है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये आप लोगों को ज़रूर करना चाहिए कि एनालाइज योर NEET 21 पेपर। तो आपने अगर dropper, आप इस साल dropper है मतलब आप ज़रूर NEET 21 पेपर दिए होंगे। और ऐसा है कि बहुत सारे लोग होते हैं जो कि third time second time dropper होते हैं। तो अगर आप इसी बार बोर्ड एग्ज़ाम के साथ दिए थे और अगले साल के लिए ड्रॉप कर रहे हैं तो आप लोगों को ये सब चीज़ ज़रूर से ध्यान रख के करने हैं, तभी आपका, आपको ये थर्ड dropper फोर्थ dropper इन सब चीज़ों से बचा पाएगा।
कि आपको अपना जो neet 21 का जो पेपर दिया कहाँ पे मिस्टेक हुआ, कौन-कौन से चैप्टर ऐसे थे जिसमें आपको लगता है कि नहीं आपको कॉन्सेप्ट ही वीक था, कौन-कौन से ऐसे टॉपिक थे जिसमें आपको लग रहा है कि नहीं ये मैंने पढ़ा था लेकिन सिली मिस्टेक हो गया। तो ये ये पॉइंट्स को, ये ये चैप्टर्स को आप एनालाइज, एनालाइज कीजिए और एनालाइज करके एक नोट डाउन कर लीजिए। और जिन जिन टॉपिक्स को आपने नोट डाउन किया उन टॉपिक्स में आपको पहले जाना है और उनको आपको एकदम अच्छे से स्ट्रॉन्ग बनाना है, क्योंकि आपको अल्टीमेटली NEET के लिए स्ट्रेंथ पे खेलना पड़ेगा। आपको ऐसा नहीं कि आप वीक वीक चीज़ों को बहुत ज़्यादा टाइम देके उसमें एकदम मास्टर हो जाए, क्योंकि NEET एंट्रेंस एग्जाम के लिए आपको जैक ऑफ ऑल होना पड़ेगा, not the master of all. क्योंकि आपको यहाँ पे कोई मास्टरी करने के लिए नहीं कहेगा। आपको क्या होना है, सब चैप्टर के बारे में अच्छे से नॉलेज होना चाहिए, एकदम आपको आ, हर एक कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए। लेकिन हाँ, इसका मतलब ये नहीं कि उनका एकदम एडवांस लेवल का कॉन्सेप्ट मैं physics के लिए कह रहा हूँ या फिर biology पे उसका एक बीएससी लेवल का या फिर मेडिकल लेवल का जो आप कॉन्सेप्ट पढ़ ले, ऐसा बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। और ऐसे ही आप अपना टाइम को सेव कर पाएंगे। इसके बाद जो है point out your weak points and chapters. तो आपका जो यहाँ पे अगर आप अच्छे से एनालाइज करेंगे तो आप लोग देखेंगे कि कुछ कुछ ऐसे टॉपिक है, कुछ कुछ ऐसे चैप्टर है जो कि आपका बहुत वीक है और कुछ कुछ है जो कि हाँ मॉडरेटली वीक है, क्वेश्चन प्रैक्टिस नहीं हुआ, प्रैक्टिस का कमी था, इसीलिए आपका आपसे वो क्वेश्चन एग्जाम हॉल में नहीं बना। तो उन उन टॉपिक को आप एक लिस्ट कर लीजिए, एक लिस्ट में एन्यूमरेट्स कर, एन्यूमरेट कर लीजिए और उस लिस्ट को या फिर कैटलॉग को आप उस कैटलॉग के अनुसार आप अपना फिर से प्रिपरेशन चालू कीजिए। और अगर आप, अगर आप एक dropper है तो आपको इनिशियली क्या है, पढ़ने में थोड़ा बोरिंग लगेगा और फैमिली से भी उतना आपको सपोर्ट शायद ना मिले, कुछ कुछ के लिए मिल सकते हैं, जैसे कि मुझे मेरे फैमिली ने काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट किए थे मेरे ड्रॉप ईयर में, सबको नहीं मिल सकता है। तो आपको उनके बातों में ज़्यादा नहीं आना, आपका रिलेटिव्स जो है वो लोग भी अगर कुछ बातें करें तो उनके बातों में नहीं आना। आपको मैंने जो जो काम कहा इस, इस काम को ज़रूर से करने हैं और करके अपने जो वीक पॉइंट्स हैं उनको नोट डाउन करके उनमें पहले जाना है। और मैं एक चीज़ देखा हूँ कि बहुत सारे dropper इसलिए उनको dropper बनना पड़ता है क्योंकि वो अपने जो फ्रेश ईयर थे या फिर पिछले जो ड्रॉप ईयर थे उनमें क्वेश्चन प्रैक्टिस छोड़ देते थे। तो क्वेश्चन प्रैक्टिस आपको तो किसी भी कीमत पे छोड़ना नहीं है। अगर आप dropper है तो आप टारगेट लीजिए कि आप डेली 100 से 150 सवाल लगाएंगे, एक ही चैप्टर का नहीं आपको, या, या फिर एक ही सब्जेक्ट का नहीं, आपको तीन सब्जेक्ट तीनों को इक्वल वेटेज दे के चलने हैं। हाँ, आप ऐसा कह सकते हैं कि biology को थोड़ा अगर आपका स्ट्रॉन्ग है तो biology को आप थोड़ा ज़्यादा वेटेज दीजिए, लेकिन आपको तीनों सब्जेक्ट को लेके चलना है पूरे ये जो प्रिपरेशन जर्नी है। और किसी को भी ऐसा नहीं कि उसको छोड़ दिया, क्योंकि आप जिसको भी छोड़ोगे वही आपका वीक हो जाएगा, और वीक हो जाएगा तो फिर से आपको ऐसा हो सकता है कि आपको एक और साल आपका वेस्ट हो जाए अपने लाइफ से, जो कि आपको नहीं करने हैं।
इसके बाद हम लोग एक आएंगे Pro tips for All। यहाँ पे All मतलब मैं बेसिकली जो dropper है और फ्रेशर है सबके लिए कह रहा हूँ, ये आप सबको ज़रूर से फॉलो करने हैं। और इसको अगर आपने सच में एकदम दिल से फॉलो किया तो मेरी विश्वास आप मान सकते हो कि आपको कोई नहीं रोक पाएगा सिलेक्शन से। और हाँ, इसको अगर आप डे-, डेडिकेटेडली फॉलो करो, ऐसा नहीं कि बोल दिया चलो कर लिया, अच्छे से दिल से नहीं किया, ऐसा इससे नहीं होगा, आपको दिल से करना पड़ेगा। और अगर आप अपने करियर के, अ, विषय में सीरियस है तो आप ज़रूर करेंगे, ये मुझे विश्वास है। तो यहाँ पे जो है try giving at least 40 plus mock test throughout the preparation journey. तो आपको जो करना है कि अपना जो प्रिपरेशन जर्नी है इसमें थ्रू आउट आपको 40 से ज़्यादा मॉक टेस्ट देने हैं, एटलीस्ट 40 तो देने हैं। ऐसा नहीं कह रहा हूँ कि मैं एक महीने में दो महीने में 40 देना है और पहले ही आप अभी स्टार्टिंग कर रहे हैं तो अभी आप एकदम 10-20 फुल मॉक टेस्ट दे दिए, ऐसा नहीं करना है। क्योंकि ऐसा अगर आप करेंगे तो आपको मार्क्स कम आएगा, फिर से कॉन्फिडेंस डाउन हो जाएगा और आप एक नेगेटिव लूप होल में चले जाएंगे और उसी में घूमते हुए आप फिर से क्वेश्चन प्रैक्टिस बंद कर देंगे, आपका टेस्ट सीरीज़ देना बंद कर देंगे। ऐसा नहीं, अभी इनिशियली आप कॉन्सेप्ट क्लियरेंस में ज़्यादा ध्यान दीजिए। आप जब आपका बहुत सारा अमाउंट ऑफ सिलेबस थोड़ा ख़त्म हो जाएगा तो उस सिलेबस को ख़त्म होने के बाद उसके सिलेबस के साथ साथ आप क्वेश्चन प्रैक्टिस करते रहिएगा और उसके बाद आप मॉक टेस्ट दीजिएगा। और आपको पूरा जो प्रिपरेशन जर्नी है इसमें 40 से ज़्यादा कम से कम मॉक टेस्ट देना ही चाहिए। और यहाँ पे एक और चीज़ है कि NEET, अ, अभी तक तो ऑफलाइन है और अगर अगले साल भी ऑफलाइन है तो आपको ये जो मॉक टेस्ट है ऑनलाइन आप ज़्यादा न-, मत दीजिए। ऑनलाइन ना देके आप पेन पेपर OMR मोड पे देने की कोशिश कीजिए, क्योंकि आपको अल्टीमेटली पेन पेपर OMR में देना है। और इस साल जो कि बहुत सारे लोग ऐसे dropper होंगे उन लोगों का सिलेक्शन ना होने का कारण उनका टाइम मैनेजमेंट, क्योंकि वो लोग तो घर में क्या करते थे, ऑनलाइन मॉक टेस्ट दे दिया, लेकिन अल्टीमेटली तो पेन पेपर OMR में था और OMR फिलअप में काफ़ी ज़्यादा टाइम वेस्ट हो गया उनका, क्योंकि उसमें प्रैक्टिस नहीं था। तो आपको ज़्यादातर मॉक टेस्ट, ऐसा नहीं कह रहा हूँ कि जितने आप दिया सभी आप पेन पेपर में दीजिए, आप इनिशियली कुछ कुछ टेस्ट अगर ऑनलाइन देना चाहते हैं तो ऑनलाइन भी दे सकते हैं। और हाँ, यहाँ पे एक प्री कंडीशन है, अगर आपका अगले साल अगर NEET ऑनलाइन हो गया तो आपको ऑनलाइन ही प्रैक्टिस करना है, जैसा आपका CBT होता है कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट, वैसे ही आपको देना पड़ेगा। जैसा आपका पैटर्न है उसी पैटर्न में आपको ज़्यादा अमाउंट ऑफ प्रैक्टिस करना पड़ेगा। Analyse your mock test for at least the same duration to that of mock test. मतलब अगर आप एक 3 घंटे की मॉक टेस्ट लिख रहे हैं तो उसको कम से कम 3 घंटा ही आपको एनालाइज करना चाहिए। अगर आप मुझसे पूछे तो मैं बेसिकली क्या करता था, मेरा जो मॉक टेस्ट होता था मैं 2 टू 5 मॉक टेस्ट होता था एकदम NEET के टाइम पे, उसके बाद 8 बजे उसका रिजल्ट आता था, तो 8 से मैं 12 बजे तक उसको एनालाइज करता था।
और मैं ऐसा नहीं कि जो मैंने गलत किया, जो मैंने छोड़ दिया उन्हीं को एनालाइज किया, मैं एकदम एक से एक नंबर क्वेश्चन से 180 नंबर क्वेश्चन सबको अच्छे से पढ़ता था, सबको अच्छे से देखता था, ताकि वहाँ पे पूरा जो एक 180 क्वेश्चन उसको आप एक क्वेश्चन की तरह अगर देखेंगे तो पूरा 180 क्वेश्चन मेरा अच्छे से रेडी हो जाए। और मैंने अप, अपना एक मिस्टेक बुक भी किया था, जिस मतलब एक नहीं, मेरा करीब तीन मिस्टेक बुक्स हुआ था। और आप ये सुन के हैरान हो जाएंगे कि मेरे उस मिस्टेक बुक से करीब neet 2021 में पंद्रह से बीस के आसपास सवाल आए थे। पंद्रह आई थिंक पंद्रह से बीस के आसपास, एग्जैक्ट तो मैंने एग्ज़ाम देने के बाद देखा था, तो पंद्रह से बीस के आसपास वही मिस्टेक बुक से मेरा एकदम डायरेक्ट या फिर उसी कॉन्सेप्ट के ऊपर बेस करके बहुत सारे सवाल आए थे। तो ये मिस्टेक बुक आपको ज़रूर करने हैं। और ये यही मैंने यहाँ पे भी बोला है कि एक मिस्टेक बुक आप ज़रूर बनाइए, जहाँ पे आप ये जो मॉक टेस्ट एनालाइज कर रहे हैं उस एनालिसिस में कुछ कुछ पॉइंट आ रहे हैं जो कि आप बार बार भूल रहे हैं, तो उनको आप नोट डाउन कर लीजिए, उनको आप एग्जाम से पहले रिवाइज़ करिए। और मैंने भी यही किया था, एग्जाम से एक दिन दो दिन पहले यही मिस्टेक बुक मैं अच्छे से रिवाइज़ करके गया था। और इसके बाद क्या है कि read bio and inorganic chemistry N C E R T ten plus times at least. तो आप लोगों को पता है कि बायो और इनऑर्गेनिक के लिए क्या एकदम एन सी ई आर टी के लाइन से क्वेश्चन आते हैं, और इसी लाइन से क्वेश्चन को अगर आप करना चाहते हैं तो आपको कम से कम उन बुक्स को दस से ज़्यादा बार पढ़ने पड़ेंगे। अगर आप मुझसे पूछो तो biology के वो जो दो एन सी ई आर टी मैंने करीब तेरह से चौदह बार पढ़े थे, और फिर भी आप लोग अगर आप एन सी ई आर टी को अच्छे से पढ़ेंगे तो आप देखेंगे कि आप पहली बार जब पढ़ रहे हैं तो आप कुछ कुछ लाइन आपको उतना इंपॉर्टेंट नहीं लगेगा, लेकिन जब आप पाँचवीं बार या फिर छठी बार जब आप पढ़ रहे होंगे तो आपको वो वो लाइन में कुछ क्वेश्चन आपको बनते हुए दिख जाएंगे। और ऐसे ही करके आप जितने ही जितने ज़्यादा बार इसको पढ़ेंगे आप कुछ कुछ नया लाइन को रीडिस्कवर करेंगे। यहाँ तक कि मैं ऐसा कह सकता हूँ कि मैं जब तेरह या चौदहवीं बार पढ़ रहा था तो तब भी मैंने कुछ ऐसे लाइन को डिस्कवर रीडिस्कवर किया था जो कि मैं इससे पहले उतना अच्छे से नहीं, उतना मुझे वो लाइन इंपॉर्टेंट नहीं लगा था, लेकिन तब मुझे लगा कि नहीं, इससे भी क्वेश्चन बन सकते थे। ऐसे आपको पढ़ना चाहिए। और इसके बाद क्या, identify your weak point and just attack on them. आप ये तो आप सब लोगों के लिए है कि आप dropper है या freshers है, आपको अपना वीक पॉइंट तो पता ही होगा कि 96 चैप्टर 96 तो वीक नहीं हो सकते। आपका ऐसा होगा कि मैं मेरा 50 तक आपका स्ट्रॉन्ग है और बाकी का जो पार्ट रह गया तो वो आपका वीक हो गया। तो उन वीक टॉपिक या फिर वीक चैप्टर जो है उनमें आपको एकदम अटैक कर देने हैं और उनको अच्छे से स्ट्रॉन्ग बना लेने हैं। हाँ, स्ट्रॉन्ग बना लेने का मतलब ये नहीं कि उनमें एकदम चलो मास्टर हो जाए, उसमें एकदम आपका ग्रेजुएशन लेवल का नॉलेज ले ले, biology में हो तो एकदम mbbs की किताब खोल के पढ़ ले, ऐसा नहीं। लेकिन आपको NEET लेवल का नॉलेज बहुत ही अच्छे तरीके से होना चाहिए। और आप सब आपको एक चीज़ में ध्यान देना है हर समय कि आपका कॉन्सेप्ट काफ़ी क्लियर हो। अगर कॉन्सेप्ट क्लियर हो तो बहुत सारे जो टफ तरीके के सवाल है वो भी आपका बन जाएगा।
तो ये जो Pro tips है ये तो आपको ज़रूर से ज़रूर फॉलो करने हैं और इन्हीं चीज़ों को अगर आप फॉलो करेंगे तो I think अगर आप एक फ्रेशर है तो आपका एक ड्रॉप ईयर बच सकता है, और अगर आप एक या दो या तीन साल के dropper है तो आपको एक और बार ड्रॉप करने से ये बचा लेगा, और ये आप ज़रूर फॉलो कीजिएगा। उम्मीद है आपको ये लेक्चर, ये लेक्चर तो नहीं है, फिर भी मैं इसको एक आपका नॉन एकेडमिक एक लेक्चर कह सकता हूँ। एक नॉन एकेडमिक जो लेक्चर या फिर मेंटरशिप सेशन है, काफ़ी अच्छा लगा होगा। और अगर अच्छा लगा है तो अपने जो दोस्त है जो कि इस बार neet देंगे या फिर वो अगर dropper है तो उनको ज़रूर भेजिए, और आ, मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए अगर आपको अच्छा लगा। Thank you very much for your time.